चलो तो अपन NCERT का फिजिक्स का कौन से चैप्टर का करने वाले हैं एक्सरसाइज पूरा आज? Gravitation. Gravitation चैप्टर का पूरा आज करेंगे अपन Gravitation का एक्सरसाइज। एक एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे अच्छे से, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहा है? How does the force of gravitation between two objects change when the distance between them is reduced to half? दो ऑब्जेक्ट के बीच की खाली डिस्टेंस को चेंज करने बोला है, मतलब मास वगैरह सब वो क्या रहेंगे, फिक्स्ड। ठीक है, तो आपको क्या बोला भैया, दो ऑब्जेक्ट थे, ध्यान से पढ़ो, दोनों का मासेस को चेंज नहीं किया, बस दोनों के बीच की जो दूरी थी उसको क्या कर दिया, हाफ। तो अपन को सिंपल सी मालूम है कि भैया force is inversely proportional to, inversely proportional to D square. तो डी को अगर आप आधा करोगे तो फोर्स क्या हो जाएगा, फोर टाइम्स, क्योंकि one by D by two का होल स्क्वायर करोगे तो डी स्क्वायर बाई फोर और फोर ऊपर चल जाएगा, तो फोर्स क्या हो जाएगा, चार गुना। कितना हो जाएगा, चार गुना। तो इसमें बस आपको ये आंसर लिखना है, the force as we know that force is inversely proportional to D square, therefore on reducing the distance by half force will become four times. हमें पता है कि फोर्स जो है वो डी स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसीलिए दूरी आधी करेंगे तो फोर्स चार गुना हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि देखो डी बाई टू का होल स्क्वायर करोगे ना, नया डी मान लो ये पुराना डी है, नया डैश डी, डी डैश जो है वो क्या हो जाएगा, डी बाई टू, तो नया जो फोर्स हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ये G M one M two, G M one M two by D by two का होल स्क्वायर, तो डी स्क्वायर बाई फोर। देखो पुराने वाले का चार गुना हो गया नया वाला फोर्स, तो नया वाला फोर्स इज इक्वल टू इस पूरे को पुराना वाला फोर्स लिख सकता हूं, पुराना वाला फोर्स इंटू फोर, चार गुना हो गया। Question number two, gravitational force acts on all object in proportion to their masses. Why then heavy object does not fall faster than the lighter object? देखो बिल्कुल सही बात है, क्या बोल रहा है कि दो ऑब्जेक्ट अगर हैं, एक भारी और एक हल्का, तो जो फोर्स लग रहा है वो तो मास के ऊपर डिपेंड करेगा, ज्यादा मास तो ज्यादा फोर्स। अरे ज्यादा मास होगा तो धरती माता ज्यादा फोर्स लगाएगी ना, नीचे खींचेगी, यस और नो। तो मास ज्यादा तो फोर्स ज्यादा। तो फिर ऐसा क्यों होता है कि अगर दो चीज को अगर आप छोड़ो तो सेम एक्सेलरेशन से नीचे जाते हैं? क्योंकि भैया force depends, true true, force depends on mass. Mass ज्यादा तो धरती माता का फोर्स ज्यादा, but acceleration is force by mass and acceleration due to gravity is g mass of planet upon radius of planet का whole square, in which there is no mass of object. Therefore acceleration due to free fall does not depends on mass of object. ठीक है, तो इसीलिए ज्यादा तेज हैवी ऑब्जेक्ट जो है वो ज्यादा तेज नहीं गिरता as compare to lighter object. क्यों? क्योंकि भैया फोर्स डिपेंड करता है मास के ऊपर, लेकिन एक्सेलरेशन डिपेंड नहीं करता। बस ये लिखना है एक नंबर का। Is that clear? True, force करता है डिपेंड, मास ज्यादा तो फोर्स ज्यादा, बट एक्सेलरेशन बराबर होगा सबका। बात समझ में आई? एक रुआ को और एक पत्थर को दोनों को एक साथ फेंको, अगर एयर हटा दो तो दोनों एक साथ जमीन को टच करेंगे। Is that clear? आगे बढ़े, है ना, रिकॉर्ड हो रहा है। आगे question number three, question number three क्या बोल रहा है? What is the magnitude of the gravitational force between the earth and a one KG object on its surface? Mass of earth दिया हुआ है, रेडियस ऑफ अर्थ दिया हुआ है आपको। देखो अब इधर देखो, इधर देखो कैसे करना है इसको। अब इतना कैलकुलेशन करने नहीं बैठना है एग्जाम में, है ना। आपको क्या करना है, देखो आपको क्या बोला, अर्थ है, उसका मास दिया हुआ है सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर, और रेडियस दिया हुआ है सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर, ये दिया हुआ है रेडियस और ये दिया हुआ है मास, और यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है वन केजी का, कितना, वन केजी का। तो आपको बोला है दोनों के बीच में कितना फोर्स लगेगा, तो आप लिखोगे फोर्स होता है G M one M two by D square. होता है ये फॉर्मूला, होता है ये फॉर्मूला। बस जी की वैल्यू कितनी है, six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, बहुत कम है, है ना, याद रखना माइनस इलेवन प्लस इलेवन नहीं होगा। इंटू एक मास कितना है, सिक्स इंटू टेन की power twenty four into M two one upon radius six point four into ten की पावर सिक्स का होल स्क्वायर। अब यहां पर आपको करना कुछ नहीं है, ये इतना को सब ऐसे कुछ कटा पीटा दिखा देना और ला, लास्ट में डायरेक्ट लिख देना कितना, नाइन पॉइंट एट, क्योंकि आपने ये कैलकुलेशन किया था। देखो capital G into mass of earth upon radius of earth का होल स्क्वायर, यही तो आया था एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। बात समझ में आया? मान लो अगर ये वन केजी की जगह कुछ भी बोलता तो आपको तो मालूम है भैया इस पूरे की वैल्यू कितनी होने वाली है, नाइन पॉइंट एट, उससे मल्टीप्लाई कर देते। अरे बात समझ में आई? वैसे तो डायरेक्ट है ये एम इंटू जी, ये पूरी जी की तो वैल्यू है। धरती माता किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर जो फोर्स लगाएगा वो कितना होता है? अरे अगर एम मास का ऑब्जेक्ट है धरती में रखा हुआ है तो धरती माता कितना फोर्स लगाएगी, एम इंटू जी। अरे कितने बार बताया तो बोला करो ना। अगर एम मास का ऑब्जेक्ट है धरती माता के ऊपर रखा हुआ है तो कितना फोर्स लगाएगी धरती माता, एम इंटू जी। कितना लगाएगी? वही है देखो ये पूरा G into M mass of object. तो लेकिन अपन डायरेक्ट एम इंटू जी क्यों नहीं किए, क्योंकि आपको मास ऑफ अर्थ और रेडियस ऑफ अर्थ दिया है तो आपको ये इक्वेशन लिख के दिखानी पड़ेगी। Is that clear? हाँ, अगर ये नहीं दिया, दिया होता तो आप डायरेक्ट कर देते, force is equal to M into G, mass one into G nine point eight, that is equal to nine point eight newton. Is that clear? यहाँ गलत है, न्यूटन लिखना जरूरी है। तो तीन क्वेश्चन हो गए, फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं।
Question number fourth, gravitation chapter का कर रहे हैं अपन पूरा NCERT. The earth and the moon are attracted to each other by a gravitational force. Does the earth attract the moon with a force that is greater or smaller or the same as the force with which the moon attracts the earth and why? आपको क्या बोला है कि मून जो है वो अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है, अर्थ जो है वो मून को अट्रैक्ट कर रहा है। तो जो अर्थ मून को अट्रैक्ट कर रहा है क्या वो ज्यादा है, कम है या बराबर है उस फोर्स से जिस फोर्स से मून अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है? तो रीजन के आंसर क्या है? बराबर है। जितना फोर्स से अर्थ मून को खींच रहा है एग्जैक्टली उतने ही फोर्स से मून अर्थ को खींच रहा है। इसके दो रीजन वाई भी बताना है। तो पहला कि ये जो फोर्स लग रहा है ये एक्शन रिएक्शन पेयर है और जिनका मैग्नीट्यूड हमेशा क्या होता है, इक्वल, है ना। तो देखो अगर ये एक अर्थ है, धरती माता, और ये चंदा मामा है ना, मून, तो भैया दोनों के बीच का जो फोर्स है उसका फॉर्मूला क्या है, G M one M two by D square. दोनों के बीच की दूरी डी सेम है, है ना, दोनों का मासेस फिक्स्ड है। तो भैया जितना फोर्स अर्थ मून में लगाएगा उतना ही फोर्स मून अर्थ पे लगाएगा, क्योंकि ये एक्शन रिएक्शन पेयर है। डायग्राम बनाए, लिख दिए रीजन कि पहले तो सेम होगा, पहले तो पूछा है कि अर्थ जो फोर्स लगा रही है वो ज्यादा होगा, कम होगा कि बराबर होगा, तो पहला आंसर क्या है, बराबर होगा, इक्वल होगा, सेम होगा, यस। और फिर क्यों? क्योंकि ये एक्शन रिएक्शन पेयर हैं, दोनों में बराबर लगेंगे, बस डायरेक्शन क्या होता है, अपोजिट, है ना। देखो मून ने अर्थ को इधर राइट साइड खींचा तो अर्थ ने मून को लेफ्ट, डायरेक्शन अपोजिट होंगे, मैग्नीट्यूड इक्वल होंगे, सेम इंस्टेंट पे लगेंगे, अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पे लगेंगे। पता है ना एक्शन रिएक्शन पेयर के बारे में। If moon attracts the earth, why does the earth not move towards the moon? बिल्कुल सही जवाब है। सवाल है, क्या बोला, जब अर्थ जो है वो मून को, धरती माता जो है वो मून को अपनी तरफ खींच रही है, तो ये जो मून है वो अर्थ की तरफ क्यों नहीं आ रहा है? और वो जमाने से चल रही है ना, तो अभी तक तो आके भिड़ जाना चाहिए था, क्यों नहीं भिड़ा? क्योंकि मून के पास रेडियस के परपेंडिकुलर में वेलोसिटी है, टेंजेंशियल वेलोसिटी है। क्या है? या वेलोसिटी है। ये जो रेडियस है ना, ये, ये जो दोनों का लाइन ज्वाइनिंग है, इसके परपेंडिकुलरली क्या है, वेलोसिटी। इस वेलोसिटी के कारण जो अर्थ फोर्स लगा रहा है उससे क्या हो रहा है, डायरेक्शन चेंज हो रही है। अरे एक्सेलरेशन, फोर्स है तो एक्सेलरेशन होगा, फोर्स है तो एक्सेलरेशन होगा। अब एक्सेलरेशन का खाली मतलब ये नहीं है कि रफ्तार बढ़े या कम हो, डायरेक्शन बदलेगी तब भी उसको क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन। बात समझ में आई कि नहीं? बात समझ में आई कि नहीं? अगर कहीं पर फोर्स है तो एक्सेलरेशन तो होगा ही होगा, because F is equal to M A. Force है तो एक्सेलरेशन होगा। और अगर एक्सेलरेशन है तो कई लोग को लगता है एक्सेलरेशन मतलब रफ्तार का चेंज होना। ना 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 ना, रफ्तार का चेंज होना तो एक्सेलरेशन है, लेकिन डायरेक्शन का चेंज होना भी एक्सेलरेशन है। अगर कोई ऑब्जेक्ट इधर जा रहा था, इधर जाने लगा सेम स्पीड से, तब भी अपन क्या बोलेंगे कि एक्सेलरेट हुआ है। Is that clear? तो यहाँ पर जो फोर्स है वो कैसा काम कर रहा है? सेंट्रीपिटल फोर्स का काम कर रहा है। क्या कर रहा है? Centripetal force. जब भी कोई चीज गोल गोल घूमती है तो सेंटर की तरफ एक फोर्स लगता है, नहीं तो घूमेगी नहीं। जैसे अगर एक पत्थर को मैं रस्सी से बाँध के गोल घुमाऊं तो पत्थर गोल गोल घूमेगा, क्योंकि रस्सी उसको अंदर की तरफ खींच रही है। रस्सी काट दोगे तो सीधा सीधा चल जाएगा, यस और नो, है ना? तो जो सेंटर की तरफ फोर्स लगता है उसको बोलते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। कौन सा फोर्स बोलते हैं?
Centripetal force.
कौन सा फोर्स?
Centripetal force.
हाँ, और ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है इसी कारण से ये जो, अ, मून है वो अर्थ की तरफ नहीं आ रहा है, उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है। हाँ, कोई मून को रोक दे तो आके भिड़ जाएगा अर्थ से। अभी ऐसे गोल गोल घूम रहा है ना, मून को रोक दो, फिर कौन फोर्स लगाने वाला? सिर्फ अर्थ के पास आके भिड़ जाएगा, पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी। आगे question number 6, what happens to the force between two objects if the mass of one object is doubled? हाँ, एक ऑब्जेक्ट का अगर मास को डबल करोगे तो फोर्स क्या हो जाएगा? डबल। अरे फॉर्मूला लिख दो ना सबसे पहले, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो पहले फॉर्मूला लिखना, F is equal to G M one M two by D square. अब बस अगर एक मास को डबल करूँगा तो फोर्स भी क्या हो जाएगा? डबल, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सेकेंड क्वेश्चन, डिस्टेंस को डबल कर देंगे तो फोर्स 4 गुना कम हो जाएगी, बताया था ना कल। अगर डिस्टेंस को डबल कर दोगे तो 2 का स्क्वायर 4, 4 टाइम्स कम हो जाएगी। कितने टाइम्स कम हो जाएगी? 4 टाइम्स। रिड्यूस बाय 4 टाइम्स या become 1 by fourth of the initial one. जैसे लिखना है अंग्रेजी बना के आप खुद से लिख सकते हैं। हाँ, ट्रिपल कर देंगे तो 9 गुना कम होगी, 6 गुना नहीं, 2 से मल्टीप्लाई नहीं करना है, 2 का स्क्वायर करना है, ठीक है। तो अगर आप दूरी को डबल करोगे तो फोर्स 4 गुना कम होगा, और दूरी को ट्रिपल कर दोगे तो फो-, फोर्स जो है वो क्या हो जाएगा? 9 गुना कम हो जाएगा। लास्ट सवाल क्या है? The masses of both objects are doubled. ये देखो, ये मास का पहला वाला ऑब्जेक्ट है, इसका भी मास डबल, दूसरे वाले का भी मास डबल, तो इसके ये डबल हुआ तो फोर्स डबल हो गया, फिर ये डबल हुआ तो फोर्स डबल हो गया, तो कितने टाइम्स हो गया? 4 टाइम्स, ठीक है। तो पहले का आंसर है 2 टाइम्स, सेकंड का एक आंसर है 4 टाइम्स, एक आंसर है 9 टाइम्स और थर्ड का आंसर है 4 टाइम्स। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे आते हैं। Question number seventh, what is the importance of universal law of gravitation? Universal law of gravitation का क्या क्या इंपॉर्टेंस है बताओ।
देखो इसमें ना, देखो क्या है, ग्रेविटेशन के कारण क्या है भैया, आज आपकी जो टाइड्स आ रही है, वेव्स आ रही है, उसी के कारण आ रही है। मून आपका गोल घूम रहा है, आपको बहुत सारे एस्टेरॉयड से बचा रहा है, ये भी क्या है आपका एप्लीकेशन तो है, यूजफुल तो है, अगर नहीं होता तो कैसे होता, इंपॉर्टेंट है कि नहीं आपके लिए, है ना। यहाँ की एटमॉस्फेयर पूरी अर्थ के पास है, मून के पास एटमॉस्फेयर नहीं है, क्यों? क्योंकि वहाँ की ग्रेविटेशनल फोर्स उतनी ज्यादा नहीं है, समझ रहे हो। मून में जो ग्रेविटेशनल फील्ड है वो इतनी ज्यादा नहीं है कि वहाँ के एटमॉस्फेयर को रोक के रोक के सके, लेकिन अर्थ की एटमॉस्फेयर इतनी ज्यादा है कि यहाँ के पूरे एटमॉस्फेयर को रोक के रखी है, तो अपन जिंदा है, है ना। ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको दो चार इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर बुक में दिए हुए हैं जो आप याद कर सकते हैं, हैं, ठीक है। देखो, the force that binds us to the earth, अपन अर्थ से आज चिपक के रखे हुए हैं, ऐसा नहीं है ना कि उड़ गए बाहर, कहीं निकल गए स्पेस में, तो अपन आज अर्थ से बाइंडेड हैं, क्यों? Because of gravitation, है ना। Importance of universal law of gravitation, तीन पॉइंट दिए हुए हैं। The motion of moon around the earth, moon का जो मोशन है अर्थ के around, that is also important, है ना। तो ये इंपॉर्टेंस हो गया यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation का। Motion of planets around the sun, tide, मैं बताया ना जो टाइड्स आती हैं आपकी, जो मून के फोर्स के कारण आती हैं, तो ये सारी चीजें क्यों हो पा रही हैं? क्योंकि ग्रेविटी एग्जिस्ट करती है, लॉ ऑफ gravitation एग्जिस्ट करता है। Is that clear? तो ये सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, यहाँ पर दिया हुआ है, दिखा ना, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation के जस्ट नीचे तीन या चार पॉइंट्स दिए हुए हैं, वो चारों पॉइंट्स लिखने हैं। What is acceleration of free fall? Acceleration of any object only due to gravitational force of planet. ध्यान से सुनो, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होती है? What is acceleration due to gravity? Eighth question है ना वो। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होती है? अगर कोई ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट कर रहा है सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ प्लेनेट के कारण, तो उसको अपन क्या बोलेंगे? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, या acceleration of a free fall. Acceleration of a free fall is also called acceleration due to gravity, and it is the acceleration of any object only due to gravitational force of any planet. पूरा नोट्स में लिखा हुआ है, है ना। आगे क्वेश्चन एट हो गया ना, nine. What do we call the gravitational force between the earth and an object? Earth और ऑब्जेक्ट के बीच के ग्रेविटेशनल फोर्स को क्या बोलोगे? एमजी। तो उसको नाम अलग से कुछ थोड़ी दिए हैं। वेट, वेट नेक्स्ट चैप्टर में पढ़े ना, मास एंड वेट। धरती माता, अगर ये मास है एम, तो धरती माता इस पर कितना फोर्स लगा रही है? एम इंटू जी। इसको क्या नाम दिए हैं? वेट। याद रखना है ना, जो धरती माता किसी भी ऑब्जेक्ट को फोर्स लगा रही है उसको एक स्पेशल नाम दे दिए हैं। क्या नाम दे दिए हैं? वेट। चलो आगे कौन सा क्वेश्चन है? टेन। याद रखना, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है मास एम का, तो धरती माता का फोर्स कितना होगा? कितना होगा? एम इंटू जी। ये होगा आपका पूरा का पूरा वेट। Is that clear? और इसी को मतलब ये जो होगा फोर्स, और इसी फोर्स को नाम दे दिया गया है वेट। मास अलग है, वेट अलग है, difference between mass and weight पक्का है क्वेश्चन, है ना एग्जाम में।
क्वेश्चन नंबर टेंथ, चलो न्यूमेरिकल चालू हुआ कि नहीं, खाली थ्योरी थ्योरी चल रहा है एकदम। हाँ, Amit buys few gram of gold at the poles at per the instructions of one of his friend. He hands over the same when he meets him at the equator. Will the friend agree with the weight of gold bought? If not, why? चलो आपको क्या बोला, कितना 10 ग्राम ना, फ्यू ग्राम्स, मान लो 10 ग्राम है ना। आपको क्या बोला, पोल्स हैं, अरे अर्थ में जिस एक्सिस के अबाउट अर्थ गोल घूम रहा है उसको पोल बोलते हैं, अपन लगभग इक्वेटर में है बीचों बीच। अरे ये धरती माता है, यहाँ से ऐसे गोल घूम रही है, ये पोल्स और ये क्या है, इक्वेटर। मालूम है ना, इतनी ज्योग्राफी तो पढ़ रहे हो बचपन से, है ना। अब देखो मैंने आपको बताया था धरती माता एकदम गोल नहीं है, बीच से थोड़ी फैली हुई है, बोला था ना। यहाँ रेडियस ज्यादा है इक्वेटर का और पोल का रेडियस क्या है, कम। और अपन को मालूम है acceleration due to gravity inversely proportional है रेडियस के स्क्वायर के, तो मतलब जो जी की वैल्यू होगी, जी की, तो अपन को मालूम है कि भैया जी जो इक्वेटर में है वो कम है as compare to G at pole, है ना। जी एट इक्वेटर जो है वो कम है as compare to G at pole. हाँ, रेडियस कम पोल का तो वहाँ का जी ज्यादा, बिल्कुल। अब एक बात बताओ, जब जी का दोनों जगह अंतर है तो दोनों जगह अगर आप सेम मास का मान लो एग्जैक्टली 10 ग्राम एक्चुअल में अगर वेट है और उसको अगर आप नापोगे पोल में और इक्वेटर में तो बराबर आएगा क्या? नहीं। देखो मान लो मास सेम है, है ना, मास तो सेम, मान लो क्या, मास तो सेम होता ही है, मास तो सेम होता ही है, वो चेंज नहीं होता, मास फिक्स होता है हर जगह, ठीक है। अब मान लो इक्वेटर में अगर आप नापोगे तो वेट कितना आएगा इक्वेटर में, m into G of equator, m into G of equator. और अगर आप वेट देखोगे कहां, पोल में, तो क्या आएगा, m into G of pole. दोनों में से कौन सा वेट ज्यादा होगा मेरे को ये बताओ? पोल वाला ज्यादा होगा, क्योंकि वहाँ का जी क्या है, ज्यादा, वहाँ का जी ज्यादा है तो वहाँ का वेट ज्यादा बताएगा। मतलब भैया अगर वो वहाँ से 10 ग्राम तोल के लाया था तो यहाँ पर उसको क्या मिलेगा, कम। मास तो वही है, मास तो चेंज नहीं हुआ, बस जी अंतर आ गया। बात समझ में आ रहे हो? तो पोल में अगर वो गोल्ड नाप के लाया मान लो 10 ग्राम, तो यहाँ पर जब वो नापेगा तो 10 से थोड़ा सा क्या होगा, कम, लेस देन 10। तो यही बताना था कि भैया वो एग्री नहीं करेगा क्योंकि उसको थोड़ा सा क्या मिलेगा, कम। क्योंकि जो वेइंग मशीन होता है, देखो अगर मास अगर आप कैलकुलेट कर पाते तो, तो सेम रहता है हर जगह, बट वेइंग मशीन क्या कैलकुलेट करता है, एम इंटू जी, फिर उसको जी से डिवाइड करता है। हाँ, वहाँ के लिए अगर अलग इंस्ट्रूमेंट आप यूज करते वहीं का पोल का और यहाँ के लिए अलग, तो दोनों में सेम बताता। बात समझ में आई?
अरे पूरा लिख दिया है, G is greater at the pole, इतना कुछ तामझाम करना ही नहीं था, डायरेक्ट आंसर देना था। चलो eleventh question number eleventh, eleventh, why will the sheet of paper fall slower than one that is clumped into a ball? अगर एक को पूरा मोस के ऐसे बॉल बना दो और एक को खुला पेपर को छोड़ो तो खुला पेपर ऐसे धीरे धीरे गिरेगा, due to air friction, air resistance, due to air resistance. According to the formula दोनों को तो एक साथ गिरना था, अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला दोनों को एक साथ गिरना था, लेकिन भैया जब जिसको आप ऐसे क्रम्बल कर दिए हो पूरा का पूरा, है ना, पूरा मोस दिए हो, जिसको बॉल बना दिए हो, अब उसका एरिया हो गया कम, तो एयर रेजिस्टेंस उसमें क्या लग रहा है, कम। लेकिन जो पूरा बड़ा सा पेपर है उसका एरिया क्या हो गया, ज्यादा, तो उसमें जो हवा का फोर्स लग रहा है वो ज्यादा, इसलिए एक धीरे धीरे गिर रहा है और एक तेजी से गिर रहा है। ठीक है। Gravitational force on the surface of the moon is 1 by 6 as strong as gravitational force on the earth. What is the weight of weight in Newton of a 10 kg object on the moon and on the earth? दोनों में वेट बोला है, 10 किलो का ऑब्जेक्ट है, अगर 10 केजी का ऑब्जेक्ट है तो उसका मून में क्या वेट होगा और अर्थ में कितना होगा बताना है। तो अर्थ में कितना हो जाएगा, m into जी 9.8 इतना होगा, मतलब 98 न्यूटन। अर्थ में कितना वेट होगा, 98 न्यूटन। ठीक है, और मून में कितना हो जाएगा, वन बाई सिक्स। क्या बोला वहां पर जो का जो फोर्स है कितना है, वन बाई सिक्स, मतलब यहाँ का जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है उसका 6 गुना कम है लगभग, एग्जैक्ट नहीं, लगभग 6 गुना कम है कहां पर, मून में। ठीक है, तो वहां पर का कितना हो जाएगा, ten into nine point eight by six, तो नाइनटी एट बाई सिक्स न्यूटन। इसको कैलकुलेट करते रहना। ठीक है, हाँ मास पूछता तो सेम होता, जितना मास यहां उतना ही मास मून में। बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, न्यूमेरिकल चालू अब। चलो कितना देर लग गया, 21 मिनट लग गया 12 क्वेश्चन में भाई। A ball is thrown vertically upward with a velocity of 49 meter per second. Calculate the maximum height it which it ri-, rises. ठीक है, to which it rises. The total time, ठीक है। हाँ, सबसे पहले कैसे करना है न्यूमेरिकल को, ध्यान से सुन लो सभी कोई, है ना, किस तरीके से आपको करना है न्यूमेरिकल को। सबसे पहले बनाना डायग्राम। तीस मार खां बनने की जरूरत नहीं है कि सब चीज दिमाग में हो गया, हम तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे। तीस मार खां बनने की जरूरत, पहले बनाना डायग्राम कि भैया ऊपर फेंका, क्या रफ्तार से फेंका, मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। तो ऑब्वियसली ऊपर फेंका तो ऊपर ही जाएगा। कब तक ऊपर जाएगा? जब तक उसकी स्पीड जीरो ना हो जाए। तो पहला सवाल पूछा कि बताओ मैक्सिमम हाइट, मतलब ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितना होगा, पूछा है। एक चीज आपको लेनी है, नीचे जी कितना लेना है, 9.8, और यहाँ 9.8 लेने में ही अच्छी वैल्यू आएगी, जहाँ 10 लेने में आएगी वहाँ बोल देगा कि 10 लो, तो यहाँ पर कुछ नहीं बोला है तो क्या लोगे, 9.8, क्योंकि एग्जैक्ट क्या है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसके बाद पहला तो हो गया डायग्राम, एक ग्राफ बन गया कि क्या हो रहा है ये आपको पता चल गया। स्टेप नंबर 2, गिवन लिखो, क्या करो, गिवन। और एक मोशन के लिए अलग, अगर मान लो एक से ज्यादा मोशन कहीं पर हो रहे हैं तो उन सब के लिए अलग अलग गिवन लिखोगे। Is that clear? Is that clear? पक्का?
Yes.
चलो तो भैया ये इनिशियल स्पीड हो गया यू, ऊपर डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लूँ, मान लूँ तो यू हो गया प्लस फोर्टी नाइन, एक्सेलरेशन हो गया माइनस नाइन पॉइंट एट, क्योंकि ऊपर को पॉजिटिव माना तो नीचे वाला नेगेटिव लूँगा, है ना। V फाइनल रफ्तार तो जीरो, जीरो तो चाहे प्लस हो चाहे माइनस, मीटर पर सेकेंड, और एस निकालना है। तो भैया इन सबके बीच में तो एक ही फॉर्मूला है, समझ में आ गया? तो आपको दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, ऐसा समझ ही में नहीं आता कहाँ पर कौन सा फॉर्मूला यूज करना है। गिवन लिखो, क्या निकालना है ये लिखो, साफ साफ दिख जाएगा सामने, है ना। पहले तो डायग्राम बनाओ कि हो क्या रहा है। अच्छा 49 की स्पीड से ऊपर फेंके तो उसकी स्पीड कम होती जाएगी। अरे किसी भी चीज को ऊपर फेंकूँगा तो उसकी स्पीड कम होगी, टॉप पॉइंट में रुकेगा फिर नीचे आएगा। यस और नो? यस और नो?
Yes, sir.
Very good. तो अब फॉर्मूला लगा देते हैं टू ए। देखो जब भी माइनस में साइन है ना तो ब्रैकेट लगा देना, नहीं तो माइनस कर दोगे तुम लोग। मल्टीप्लाइड में ना टू ए एस आपस में क्या होता है, मल्टीप्लाइड में two into A into S. कोई गवारपन किया था उस दिन, प्लस माइनस को उधर भेज दिया था, कोई तो था। Two A S is equal to V square minus U square. तो देखो यहाँ का माइनस यहाँ के माइनस को मार देगा क्योंकि पूरा मल्टीप्लीकेशन में है। प्लस माइनस में होता तो नहीं होता, पूरा मल्टीप्लीकेशन में है इसलिए माइनस माइनस को मार दिया। हाँ
हाँ, प्लस लिखो बोलो।
हाँ तो माइनस को माइनस ने काट दिया तो प्लस बन गया। ये देखो इधर देखो भैया, और देखो माइनस था, है ना, थोड़ा ध्यान दे दिया करो क्लास में। तो एस की वैल्यू हो गई 49 into forty nine upon two into nine point eight. 49 का डबल होता है 98, यस, तो पॉइंट टू टाइम्स, तो एक जीरो ऊपर लगा दिया तो यहाँ से 2 हट गया, 0 हट गया, 4 से आप डिवाइड कर दो, four ninety by four metre.
इजी था। सवाल का एक और पॉइंट है, दूसरा फेज भी है, दूसरा सवाल भी है पॉइंट इस, इस सवाल के अंदर। क्या टोटल समय बताओ जाके वापस आने में कितना लगेगा? तो खुद बताओ, जितना समय ऊपर जाने में लगेगा उतना ही समय नीचे आने में लगेगा, जितना समय ऊपर जाने में उतना ही समय नीचे आने में, अगर एयर को हटा दो तो, है ना, जितना समय ऊपर जाने में उतना ही समय नीचे आने में। तो खाली ऊपर ऊपर जाने का समय निकाल के इंटू टू कर दूँ क्या? अरे जितना समय मान लो चार सेकंड ऊपर जाने में लगा तो चार नीचे, तो टोटल टाइम निकालने के लिए खाली ऊपर का निकाल के इंटू टू कर देता हूँ। तो नहीं क्यों बोले?
मैंने तो हाँ बोला।
तो भैया आप देखो, अब तो सब चीजें तुम्हारे पास, टी निकालना है तो कोई भी फॉर्मूला लगा सकते हो, लेकिन पहला फॉर्मूला इजी पड़ेगा क्या? V is equal to U plus A T. तो दूसरा क्यों अपना, अपना अपनाऊँगा मैं क्वाड्रेटिक, समझ रहे हो? तो पहला फॉर्मूला अपनाऊँगा कौन सा? V is equal to U plus A T, ठीक है, V is equal to U plus A T, plus किया हूँ और वो ए की वैल्यू है माइनस, ठीक है। तो ये 9.8 टी को इधर ले आऊँगा बेचारे को, तो प्लस हो जाएगा, तो टी की वैल्यू हो जाएगी 49 अपॉन 9.8। तो भैया नीचे भी एक जीरो से मल्टीप्लाई, ऊपर भी एक जीरो से मल्टीप्लाई, आ, 10 टाइम्स 2 टाइम्स कितना आया? 5 सेकेंड्स। 5 आया क्या? पक्का कैलकुलेट कर लो एक बार। हाँ 5 सेकेंड्स। तो
एक जीरो और ऊपर भी एक जीरो क्यों?
नीचे डेसिमल हट गया ना, एक डेसिमल के आगे से नीचे डेसिमल हटाना था, एक नंबर के एक डिजिट के आगे से, तो 10 से मल्टीप्लाई किया, नीचे भी और ऊपर भी, तो आ गया 5 सेकेंड। अब 5 सेकेंड जाने का, 5 सेकेंड आने का, आंसर क्या दोगे? 10 सेकेंड। सवाल को ना पूरे आँख नाक मुँह खोल के पढ़ना, कई बार ऐसे आंसर निकालते हैं उसी को छोड़ के आ जाते हैं, वाह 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 आंसर आ गया, बहुत बढ़िया, देखते ही नहीं है पूछा क्या है सवाल में। क्वेश्चन नंबर 14, I stone is responsible. क्या बोला है भैया? एक टावर है, बिल्डिंग है, बिल्डिंग के ऊपर से खुद नहीं कूदना है, एक स्टोन को छोड़ना है, ठीक है। एक स्टोन को लीव किया, देखो दो चीज का अंतर है, ध्यान से सुन लो कान खोल के सब कोई, है ना। आगे से बंद था क्या? सच में खुलना पड़ रहा है ऐसे ऐसे? हाँ, दो चीजें हैं, पहला ड्रॉप्ड, थ्रोन, अलग है दोनों। जब मैंने बोला ड्रॉप्ड तो इनिशियल स्पीड कितनी? जीरो, बट थ्रो करूँगा तो इनिशियल स्पीड जीरो, याद रखना। तो क्या बोला है, कभी भी ड्रॉप्ड है ना, जस्ट फॉलन या कुछ इस टाइप से वर्ड दिया है, तो मतलब इनिशियल स्पीड कितनी है, जीरो। ये बात याद रहेगी। तो भैया जस्ट यहाँ से छोड़ दिया तो इनिशियल स्पीड कितनी थी, जीरो। जस्ट टकराने से पहले स्पीड पूछी है, यस और नो। और अपन को मालूम है भैया धरती माता का प्यार कितना है इस ऑब्जेक्ट के ऊपर, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब क्या करेंगे, गिवन लिखेंगे पहले भैया, फॉर्मूला बाद में पुट करना, पहले क्या करोगे, गिवन लिखोगे। तो गिवन लिखेंगे भैया, गिवन, गिवन क्या क्या है, u equal to zero, a is equal to 9.8 metre पर सेकेंड स्क्वायर। नीचे वाले डायरेक्शन को मैंने पॉजिटिव माना, ठीक है। और क्या निकालना है अपन को, v निकालना है। अच्छा बिल्डिंग की हाइट दी है ना, कितनी दी है,
Nine point six.
Ninety,
Nineteen point six.
19.6 मीटर। तो एस दिया हुआ है, एस कितना दिया हुआ है, 19.6। अब देखो भैया इन चारों, तीन चीज दिया है, एक पूछा है, इन चारों के बीच में कौन सा रिश्ता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, two S is equal to V square minus U square, है ना। तो two A S is equal to V square minus U square. तो वी की वैल्यू आ गई under root two into nine point eight into nineteen point six को टू इंटू नाइन पॉइंट एट लिख सकता हूं क्या? कोई बुरा तो नहीं मानेगा, मान लो। तो टू और टू, एक टू बाहर, नाइन पॉइंट एट, नाइन पॉइंट एट, एक नाइन पॉइंट एट बाहर, तो डायरेक्ट 19.6 इज द आंसर। अभी मीटर पर सेकंड भूल जाते, आधा नंबर कट जाता है ना। Is that clear? टफ है क्या न्यूमेरिकल? बस थोड़ा सा डर हटाना है, क्या दिया है, आंख नाक मुंह खोल करके अगर, सॉरी आंख नाक और दिमाग खोल करके अगर क्वेश्चन को सॉल्व करो, है ना, दिमाग खोल करके अगर क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा, वो भी सही सही, है ना।
भैया वो खड़ा क्यों?
ज्यादा गोरा हो गया मैं। क्लियर है? नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 15, अभी 17 भी आएगा, 17 पे खतरा। हाँ ठीक है, आगे बढ़ते हैं जल्दी से। 22 क्वेश्चन तक करने हैं, ती-, 30 मिनट हो गए, और 30 मिनट में तो आराम से हो जाएगा, जल्दी जल्दी करते हैं फिर भी। A stone is thrown vertically upward. Vertically मतलब ये हॉरिजॉन्टली, उसका परपेंडिकुलर वर्टिकली है, ठीक है। तो एक स्टोन को भैया ऊपर थ्रो किया गया है vertically upward with initial speed of 40 metre पर सेकेंड। यहां पर दिया है जी को 10 लो, तो यहां पर जी को 10 लेंगे, नहीं तो क्या लेते, तो नीचे जी है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
मैक्सिमम हाइट बताना है और डिस्प्लेसमेंट बताना है। नहीं, displacement and the distance covered by the stone, पूरे मोशन के लिए पूछा है, है ना। चलो अब इधर देखो भाई, जो भी चीज को ऊपर फेंकोगे वो वापस नीचे आएगी कि नहीं? अगर ऋतिक रोशन किक ना किया हो तो, है ना, जादू मूवी में बाहर, है ना, तो अनटिल अनलेस ऋतिक रोशन किक किया हो, ऋतिक रोशन नहीं, क्या नाम है, रोहन नहीं, क्या नाम था उसमें, रोहित, रोहित मेहरा, है ना, जब तक रोहित मेहरा किक ना किया हो तब तक जो भी चीज ऊपर गई है वो वापस आएगी। वैसे हाँ, किसी भी चीज को अगर आप 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से फेंकोगे तो वो वापस नहीं आएगी, वो धर, धरती माता के बाहर निकल जाएगी ग्रेविटेशनल फील्ड से। 2 किलोमीटर पर सेकेंड, किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है, 11.2 आज तक कोई फेंक नहीं पाया है, है ना। बट अगर बाई चांस आप अपने दोस्त को उठा के फेंक दोगे तो वो धरती, धरती माता के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल जाएगा, वापस नहीं आएगा, पीछे छूट जाएगा, ठीक है। बट अगर उससे धीरे फेंके तो वापस आ जाएगा, ठीक है। चलो इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, 40 मीटर पर सेकेंड से आपने ऊपर फेंका तो फाइनल स्पीड कितनी होगी ऊपर में? जीरो, तभी तो मैक्सिमम हाइट होगा, नहीं तो अगर जीरो नहीं होगी तो और ऊपर जाते रहेगा, जाते रहेगा। ऊपर जाना बंद कब करेगा? जब उसकी स्पीड क्या हो? जीरो। कॉमन सेंस। हाँ बस अब गिवन लिख दो। और हाँ निकालना क्या था, ये एस निकालना था, तो गिवन क्या लिखोगे? हाँ given u is equal to, ऊपर वाले को पॉजिटिव मान लूं, ऊपर वाला तो पॉजिटिव है ही, और नीचे वाले को
नेगेटिव।
हम सब नीचे वाले नेगेटिव ही रहते हैं आधे टाइम। और v कितना है? जीरो। S निकालना है, एक ही फॉर्मूला लग रहा है बार बार, मैं नहीं करूंगा solve. S is equal to two S is equal to V square minus U square. Cheating करता है, टू ए ब्रैकेट लगाया हूं, माइनस है ताकि कंफ्यूजन ना हो। फिर बोलते हो कि सर गलती से मिस्टेक हो गया। Two A S is equal to V square minus, ये तो सेम सेम क्वेश्चन कर रहा हूं बार बार लग रहा है मेरे को। अभी तो एक ही सवाल हुआ है, इसके अंदर एक और सवाल है। डिस्टेंस बताओ और डिस्प्लेसमेंट, पूरे मोशन का, पूरे मोशन का डिस्प्लेसमेंट कितना होगा?
ज़ीरो।
क्योंकि जहां से फेंका वहीं वापस आ गया, है ना, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा?
ज़ीरो।
और डिस्टेंस कितने हो जाएगा? 160, 80 गया 80 वापस आया, तो कितना हो गया? 160 मीटर। अगला सवाल कौन सा था ये?
पंद्रह।
Calculate the force of gravitation between the earth and the sun given that the mass of the earth, mass of the sun and the average distance between the both. ठीक है, सन और अर्थ का मास दिया है, दोनों के बीच का एवरेज दूरी दिया है, आपको क्या करना है, फॉर्मूला में वैल्यू पुट करनी है, कैलकुलेशन करना है, है ना। मैं वैल्यू लिख देता हूं, आप लोग कैलकुलेटर से आराम से कर लेना। 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन जी, ये क्या लिखा है?
तो ये स्मॉल जी की वैल्यू
कैपिटल जी की मैडम, स्मॉल जी की तो छोटी सी है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, है ना। 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन, यूनिट क्या है इसकी? न्यूटन,
मीटर स्क्वायर
हाँ, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी। अभी लटक जाते तुम, कंफर्म नहीं थे। क्या करें? इंटू मास ऑफ अर्थ कितना है? सिक्स इंटू टेन की power twenty four into mass of sun two into ten की power thirty upon one point five into ten की पावर इलेवन का होल स्क्वायर। तो भैया 1.5 मतलब कितना है? थ्री बाई टू है कि नहीं? अरे 1.5 मतलब क्या है? थ्री बाई टू, तो थ्री इंटू थ्री और two into two, three by two, तो टू ऊपर चला गया, थ्री टू चला गया, इसको भी लगभग थ्री टू पॉइंट टू कर दे अप्रोक्सीमेट। अब देखो टेन की पावर ऊपर एक में माइनस इलेवन है, एक में चौबीस, एक में तीस, और यहां से ट्वेंटी टू ऊपर जाएगा तो माइनस ट्वेंटी टू, और ऊपर में कितना बच गया? टू टू सा फोर टू सा टू, कितने बार आ रहा है?
भैया हम एक
टू टू सा फोर, फोर टू सा एट, एट टू सा sixteen, two point two into sixteen. अरे कैलकुलेशन भी इजी है, ज्यादा टफ नहीं है। हाँ
भैया सेवन पे सिक्स पॉइंट सेवन है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन।
हाँ, तो अप्रोक्सीमेट कर दिए, इंटू टू टू लो टू पॉइंट टू टू, ठीक है, ठीक है, क्या इतना लोड लेते हो? अब two point two two into sixteen तो कर ही सकते हो, इंटू टेन की पावर कितना हो गया ये? Thirty, forty, fifty four, fifty four minus कितना हो गया? Twenty, thirty three minus thirty three कितना हुआ? ट्वेंटी वन। बस अब आ गया आंसर। नहीं गलती हो जाता ना अभी, ठीक है, कैलकुलेशन टफ नहीं था। अब 2.22 को भी इंटू सिक्सटीन तुम कैलकुलेटर से करोगे।
देख लो कुछ गड़बड़ सड़बड़ होगा तो देख लेना भाई, मैं जल्दी जल्दी करता हूं आगे। दो मिनट
ये बोली
आगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह पे खतरा। A stone is allowed to fall from the top of a tower 100 meter high and at the same time another stone is projected vertically upward from the ground with a velocity of 25 meter per second. Calculate when and where the सत्रह पे खतरा है, अच्छा सवाल है, स्टार मार्क कर लेना, स्टार मार्क कर लेना क्वेश्चन नंबर 17 में। ये लोगों को लग रहा है कोई कॉमेडी शो में आए हैं। हाँ क्यों? चलो सत्रह पे खतरा। इधर देखो, इधर देखो, सौ मीटर ऊंची बिल्डिंग है भाई साहब, बहुत बड़ी ऊंची बिल्डिंग हो गई, तीन सौ फीट से भी ज्यादा। मतलब कितनी बड़ी पता है? ये यहाँ गली स्टार्ट होने के बाद जितनी लंबी गली उतनी इतनी इतनी ऊंची बिल्डिंग भाई। चलो ठीक है, अपन को क्या लेना देना है। हाँ? चलो सौ मीटर की ऊंची बिल्डिंग है, ऊंची है बिल्डिंग। एक पत्थर को ऊपर से छोड़ा है ना, लिफ्ट भी बंद है फिर भी ऊपर से जाके छोड़ा, u equal to zero speed से, ठीक है, मतलब ड्रॉप किया, क्या बोला, एक स्टोन को ड्रॉप किया और उसी समय, एग्जैक्टली उसी समय किसी ने यहां नीचे से एक पत्थर को ऊपर फेंका 25 मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। क्या उतार रहे हो, पहले से देख तो लो, पहले समझ लो, बैठा लो दिमाग में, फिर करते रहना घर में जाके। चलो इधर, हाँ सवाल क्या है कि भैया एक जन ने 100 मीटर की ऊंची बिल्डिंग से पत्थर को फेंका और एक जन ने नीचे से ऊपर स्टोन को फेंका एक ही टाइम पे, तो बोला है कब और कहां मिलेंगे? अरे ये दोनों पत्थर कब और कहां मिलेंगे, ठीक है। चलो भैया तो मान लेते हैं भैया कि ऊपर से एक्स दूरी पे मिल रहे हैं, मान सकते हैं क्या? तो भैया अगर ऊपर से ये एक्स दूरी है तो नीचे वाली कितनी हो जाएगी, हंड्रेड माइनस एक्स। धरती माता का तो प्यार दोनों में सेम रहेगा, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसमें भी 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। 9.8 इसलिए ले रहा हूं क्योंकि 10 लेने के लिए बोला नहीं है, बोला थोड़ी है, नहीं बोला है, है ना। आओ बैठो, आओ आओ, अच्छा जल्दी से आओ, टाइम वेस्ट मत करो, बैठ जाओ चुपचाप।
ठीक है यार।
हम्म, चलो आगे, हाँ आगे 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 आगे, शांति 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 बनाए रखें। देखो अब दो अलग अलग मोशन है, है कि नहीं? ऊपर से एक जन नीचे गिर रहा है, नीचे से एक जन ऊपर, जन नहीं मतलब स्टोन है ना, ऊपर से एक स्टोन नीचे आ रहा है, नीचे से एक स्टोन ऊपर जा रहा है। दो अलग अलग है तो दोनों का मोशन का पूरा हर एक एक चीज क्या लिखेंगे अलग, इसका गिवन अलग, उसका गिवन अलग। आई तो दोनों की सहमत है लेकिन दोनों को अलग अलग निकालेंगे पूरा, ठीक है। तो इस ऊपर वाले के लिए गिवन लिखता हूं, इसके लिए गिवन क्या है, u इक्वल टू जीरो। ऊपर वाले के लिए नीचे डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लूं, है ना, तो g की a की वैल्यू कितनी आ गई, a की वैल्यू आ गई plus nine point eight metre per second square. Displacement कितना हुआ x, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ x, और इसको भी समय कितना लगा t, और इसको भी समय कितना लगा t। दोनों को एक साथ छोड़े और एक साथ आके यहां मिल रहे हैं, मतलब जितना समय में ये यहां से यहां आया उतने समय में ये यहां से यहां आया। यस और नो? यस और नो? तो भैया समय भी दोनों में क्या लगा बराबर, तो यहां पर t लगा t, ठीक है। वही अब इसी में गिवन मत लिख देना इसका, दोनों मोशन अलग अलग हैं बेचारे, कंबाइन मत कर देना, ठीक है। ये कर दिया था सुबह कंबाइन। अब इधर गिवन अलग, इसका u कितना है, इसका u कितना है 25। अब ये पूरा अलग मोशन लिख रहा हूं मैं, तो इसमें मैं ऊपर डायरेक्शन को पॉजिटिव मान सकता हूं। अब यहां ऊपर मैंने क्या मान लिया, 25 को ऊपर प्लस, तो u दिया है, s दिया हुआ है कितना, 100 माइनस एक्स, और एक्सेलरेशन धरती माता का minus nine point eight metre per second square, metre per second unit लिखते रहना, मीटर है ना। और क्या निकालना है, टाइम क्या है t। तो अब एक रिश्ता इन चारों के बीच और एक रिश्ता इन चारों के बीच लिख सकता हूं मैं। कौन सा रिश्ता लिखाएगा, s is equal to U T plus half A T square. Yes और no? S is equal to U T plus half A T square. दो, दो अननोन है, दो चीज नहीं पता अपन को, एक तो टी और एक एक्स, यही दोनों तो निकालना था, कब और कहां मिलेंगे। यस और नो? सवाल यही पूछना था, कब और कहां मिलेंगे, ठीक है। तो भैया टी और एक्स निकालना है, तो इनके बीच में रिश्ता लिखूंगा, तो s is equal to U तो जीरो, तो यू टी निपट गया, लिखने की जरूरत है U T plus half A T square, ठीक है। यहां पर लिखेंगे s is equal to U T plus half, U T plus half A T square, ठीक है। यहां ये प्लस माइनस जैसा क्यों दिख रहा है, समझ में आ गया, क्योंकि ए की वैल्यू नेगेटिव है तो माइनस बाहर लिख दिया, ठीक है। फॉर्मूला में प्लस ही है, फॉर्मूला में प्लस ही है, यहां ए की वैल्यू नेगेटिव है जो भाई साहब बाहर दिख रही है। Is that clear?
चलो भैया, अब मेरा मन कर रहा है इस x की वैल्यू को उठा के यहाँ से यहाँ पुट करने का, कर दूँ? तुम लोग मना करते तो जैसे नहीं करता। हंड्रेड माइनस एक्स की जगह क्या लिख दिया? Half nine point eight t square is equal to पच्चीस t minus half nine point eight t square. अरे ये तो पूरा कट गया, क्वाड्रेटिक गई, सिंपल सा आंसर आ गया t is equal to four second. चार सेकेंड बाद मिलेंगे। अब कहां मिलेंगे? यहां पुट कर दो, four into four sixteen, sixteen by two eight, nine point eight, nine point eight into eight, ऊपर से इतना दूरी पर मिलेंगे। That's all.
नहीं और क्वेश्चन।
अच्छा और है क्वेश्चन नंबर अठारह। चलो खतरा हट गया, सत्रह पे खतरा हट गया, तुम्हारे ऊपर से नहीं हटाया, अभी दोबारा करना पड़ेगा बाद में, है ना। अगला सवाल, ध्यान दे रहे हैं सब कोई? पक्का? आवाज नहीं आई?
हाँ बोलती है
A ball thrown vertically up vertically returns to the thrower after छह सेकंड। ठीक है, मान लो पीयूष ने ऊपर बॉल फेंकी, छह सेकंड बाद उसके पास वापस आ गई, मतलब तीन सेकंड तक ऊपर गई होगी, तीन सेकंड तक वापस। तो भैया तीन सेकंड तक ऊपर, तीन सेकंड तक वापस। अब धरती माता का प्यार तो सबको मालूम है कितना है, जब तक टेन ना बोला जाए तब तक लेने का नहीं, जब तक बैठने को ना बोला जाए तब तक बैठने का नहीं। वैसे the velocity with which it throws up maximum height it's पूछना। हाँ भाई क्या इतना इजी सवाल है, क्या पूछा है बताओ, कितने रफ्तार से फेंका था पीयूष ने बॉल को, कितने रफ्तार से ऊपर फेंका था बताओ। चलो देखो, मान लेते हैं वी स्पीड से फेंका था, कितने स्पीड से फेंका था? वी। आपको ये मालूम है टॉप में रफ्तार कितनी होती है? टॉप में रफ्तार कितनी होती है? जाने जाने का समय कितना है? तीन सेकेंड। तो क्या क्या दिया है? गिवन लिख देता हूं, गिवन लिख दूं। गिवन दिया हुआ है फाइनल रफ्तार जीरो, इनिशियल रफ्तार निकालनी है, यस और नो, और टाइम है तीन सेकेंड, और धरती माता का प्यार है माइनस, ऊपर वाले को प्लस माना हूं तो नीचे वाला क्या हो जाएगा? Minus, minus nine point eight metre per second square. क्या इन सब के बीच में कोई रिश्ता मालूम है?
कौन सा रिश्ता मालूम है? V is equal to U plus A T. तो भैया v मतलब zero is equal to U minus nine point eight into three, तो u की वैल्यू आ गई nine point eight into three metre पर सेकेंड। इजी था बहुत सवाल तो। अब u की स्पीड आ गई, और क्या क्या पूछा है? डिस्प्लेसमेंट। अब s निकालना है। अब v, u, t और ये सब पता है, तो s निकालने के लिए या तो दूसरा फॉर्मूला यूज कर लो या तीसरा, जो सा यूज करना है, दोनों में से जो भी यूज करोगे क्या आ जाएगा? डिस्प्लेसमेंट, तुरंत आ जाएगा आपका डिस्प्लेसमेंट। अब इसमें एक मजेदार सवाल है, क्या बोला है? फेंकने के चार सेकेंड बाद पार्टिकल कहाँ है? तीन सेकंड में तो टॉप में पहुंचा, फिर एक सेकंड में थोड़ा और कम आया होगा। तो अब इसका दो तरीका है निकालने का। एक तो आप ऐसे निकाल लो कि भैया अब आपको ये पता चल गया यहां से टोटल हाइट कितना है, वो तो निकालना था ही। अब ये देख लो एक सेकंड में कितना चलेगा, उसको माइनस कर दो, या आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हो। देखो इधर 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 इधर, इधर पूरा ध्यान से देखेंगे, इधर पार्टिकल को ऊपर फेंका कितने रफ्तार से, 9.8 इंटू थ्री, कितना आ रहा है जल्दी से बता दो, 29.4 क्या,
हाँ। Twenty nine point four.
29.4 मीटर पर सेकेंड, इतने रफ्तार से ऊपर फेंका। आपको क्या चाहिए? डिस्प्लेसमेंट चाहिए। कितने देर बाद? फोर सेकेंड के बाद। कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर दो, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। ऊपर गया वापस आया कुछ नहीं। एस क्या बताता है? डिस्प्लेसमेंट। एस क्या बताता है? तो वो डायरेक्ट आपको डिस्प्लेसमेंट बताएगा कि भैया चार सेकंड बाद पार्टिकल कहाँ है। बस वैल्यू सही सही पुट करना। धरती माता का प्यार कितना है,
Nine point eight.
बस। तो गिवन लिखो, सबसे पहले क्या लिखो? गिवन। दोबारा लिखना पड़े तो लिखना, एक बार गिवन लिख के निकाल लीजिए जो जो चीज निकालना था, फिर एक और सवाल कर रहे हो ना उसमें, तो दोबारा गिवन लिखना, समय की कंजूसी नहीं, और पेन और कॉपी की तो बिल्कुल नहीं, ठीक है। एग्जाम, एग्जाम में कितने जितने सप्लीमेंट्री लेने हैं लो, कोई मना करता है क्या? भरो अच्छे से। गिवन you की वैल्यू कितनी है? 29.4। धरती माता का प्यार,
Nine minus nine point eight.
टाइम कितना? फोर। क्या निकालना था? डिस्प्लेसमेंट। क्या रिश्ता है सबके बीच में? S is equal to U T plus half A T square. तो S is equal to twenty nine point four, twenty nine point four into T minus half A T square. Solve कर लो, ठीक है। डायरेक्ट आंसर आएगा, डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट आएगा। चलो कितने क्वेश्चंस हो गए? अठारह। चार क्वेश्चंस बचे हैं, वो करेंगे फिर किसी और दिन। 49 मिनट्स में अपन ने अठारह क्वेश्चंस किए बस। छी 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 छी। चलो फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Edu Mansion की classes. Bye bye, take care.